Walk all over you.
HeyFreaks, स्वागत है आप लोग का हमारे चैनल cartoon freaks में। ज्यादा पकाऊंगा नहीं, आपको पता ही है कि loki कौन है, कहाँ से आया है, किसका बेटा है, ब्ला ब्ला ब्ला। मगर क्या आप लोगों को पता है कि loki किसी भी बेजान चीज को एक लिविंग बीइंग में तब्दील कर सकता है, चाहे वो बादलों को ड्रैगन्स में ही तब्दील करना क्यों ना हो। और ऐसे इस वीडियो में आज हम लोग जानेंगे loki के सारे पावर्स के बारे में। और आज मेरा वॉइस दूसरे दिनों से ज्यादा अजीब लग सकता है क्योंकि मेरा गला थोड़ा डाउन है। जो भी हो, मगर पहले जान लेते हैं कुछ बेसिक एबिलिटीज के बारे में, जिनमें से पहला है सुपर स्ट्रेंथ। दोस्त, अगर आप लोगों को लगता है कि loki को बस ट्रिक करना और मैजिक करना ही आता है, फिजिकली वो काफी वीक है, तो आप गलत हो, क्योंकि फ्रॉस्ट जायंट्स की मेन की उनकी स्ट्रेंथ ही होती है। और एक्चुअल में एक फ्रॉस्ट जायंट होने के नाते loki की फिजिकल स्ट्रेंथ भी काफी इंप्रेसिव है। हालांकि वो नॉर्मल फ्रॉस्ट जायंट से काफी छोटा और कमजोर है, मगर फिर भी उसकी स्ट्रेंथ इतनी है कि वो किसी भी एवरेज एसगार्डियन मेल या वॉरियर से ज्यादा ही ताकत रखता है। loki 50 टन तक वजन उठा सकता है और उसने तो एक बार कॉमिक में एक पंच से एक बड़े से बिल्डिंग को गिरा दिया था। और मार्वल की इंफॉर्मेशन के हिसाब से वो अपने मैजिकल पावर्स का इस्तेमाल करके अपने फिजिकल स्ट्रेंथ को कुछ एक्सटेंट तक बढ़ा भी सकता है। और साथ ही में उसकी फाइटिंग स्किल्स भी बढ़िया है, जिसका जलवा उसने thor ragnarok मूवी में दिखाई दिया था, जहां उसने खंजर और अपने हेलमेट का इस्तेमाल करके उस ज़ॉम्बी लाइक ट्रूप को बीट कर दिया था। सीधी बात, उसकी कॉम्बैट स्किल्स बेहतरीन है, खास करके खंजर या तलवार के साथ, जो चीज thor के साथ हैंड टू हैंड फाइट में उसे थोड़ी ज्यादा देर तक मैदान में टिकाए रखती है। और पहली एवेंजर्स फिल्म के मुताबिक loki के रिफ्लेक्सेस भी काफी फास्ट हैं और इसी कारण से वो हॉकाई के एरो को अपने हाथों से रोक लिया था, और वो भी अपनी मुंडी को बिना घुमाए देख के। मगर एक पतला दुबला इंसान की तरह दिखने के बावजूद भी दूसरे एसगार्डियंस की तरह loki की भी बॉडी डेंसिटी किसी भी इंसान या एवेंजर्स से 3 गुना ज्यादा डेंस है, जो चीज सिर्फ loki की वजन ही नहीं बढ़ाता बल्कि साथ ही में उसके मसल टिश्यूज को स्ट्रॉन्ग बनाती है और उसे एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है। और अगर बात करें ड्यूरेबिलिटी की, तो उसे एक एवरेज एसगार्डियन वॉरियर के मार से भी कुछ खास चोटें नहीं लगती। इतना कि पहले एवेंजर्स के फिल्म में तो हल्क के द्वारा इतने खतरनाक तरीके से पीटे जाने के बाद भी वो धराशायी तो हो गया था, मगर फिर भी उसे बस थोड़े मोड़े से स्क्रैचेस ही आए थे। कोई और होता तो उसके हड्डियों का कचुम्बर बन जाता, वो अलग। सबसे बड़ी बात, उसका सर फट के मौत हो जाती और हर तरफ खून ही खून। और ऊंचाई से गिर के भी loki को कुछ नहीं होता, गोलियां भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती और किसी बेहद ही पावरफुल एनर्जी ब्लास्ट से भी उसे बस कुछ इंजरी सी होती है। इतना कि कॉमिक में वो मैंडरिन के रिंग्स की एनर्जी ब्लास्ट से भी बच गया था और एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर में भी वो सर्वाइव कर सकता है। और सबसे खास बात जो है, वो हर तरीके की डिजीजेस यानी बीमारी से इम्यून है। कोई भी बीमारी या डिजीज उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, जो कि हमें दूसरे एसगार्डियंस में नहीं दिखती, और ये उसका एक प्लस पॉइंट है। और इसके भी ऊपर सोने पे सुहागा कि उसकी रिजेनरेटिव हीलिंग फैक्टर भी काफी तगड़ी है, और नेक्स्ट अगर बात करें उसकी सॉर्सरी की, तो loki एसगार्ड का बेस्ट सॉर्सरर है और 9 रियासतों का भी one of the best magician है, जिसे खुद thor की माँ फ्रेगा ने ट्रेन किया है, जो कि loki की माँ भी है। और कहा जाता है कि उसकी magical powers Norse queen sorceress Karnilla की बराबरी की है, जिसे मिस्ट्रेस ऑफ मैजिक भी कहा जाता है। loki अपनी मैजिकल पावर से मिस्टिकल एनर्जी ब्लास्ट कर सकता है और काफी पावरफुल मिस्टिकल बीम भी प्रोजेक्ट कर सकता है, और साथ ही में वो चारों तरफ highly durable mystical force field भी क्रिएट कर सकता है। हाँ, पता है कई सारी ताकतें हमें एमसीयू में यानी मूवीज में नहीं दिखी है, इसलिए जान लो। और इसके बाद सबसे वेल नोन जो है वो है इल्यूशन कास्टिंग। loki इल्यूशंस को कास्ट कर सकता है और इसी कारण से मेनली उसे ट्रिक्स्टर कहा जाता है, और साथ ही में god of mischief and god of lie, और जिस एबिलिटी के कई सारे जलवे आपने मूवीज में देखा है और साथ ही में कॉमिक्स में भी इसके जलवे कम नहीं है। इसी इल्यूशन कास्टिंग के मैजिकल पावर्स के कारण वो अपने कई सारे कॉपीज बना सकता है और सिर्फ एक दो लोग नहीं बल्कि पूरे शहर के लोगों को बेवकूफ बना सकता है। सारे एसगार्डियन सहित पूरे पूरे एसगार्ड को भी धोखे में रख सकता है, जैसे उसने ओडिन का रूप लेके मूवी में किया था। इतना कि loki ने तो कॉमिक में शैटर जैसे इतने खतरनाक एंटिटी को भी बेवकूफ बना चुका है। और साथ ही में loki के पास टेलीपोर्टेशन की एबिलिटी भी है, जो कि हमें मूवीज में कुछ खास दिखा नहीं है। और कहा जाता है कि loki अपने साथ साथ कई सारे लोगों को भी एक साथ टेलीपोर्ट कर सकता है, वो भी दूसरे डायमेंशंस में। तो फिर तो बाइफ्रॉस्ट की जरूरत ही नहीं है। एक्चुअली हाँ। और एक और लेसर नोन एबिलिटी है टेलीकाइनेसिस। जी हाँ, अपने मैजिकल पावर्स के कृपा से loki एक टेलीकाइनेटिक है जो अपने माइंड से ही किसी भी वस्तु या चीज को मूव करवा सकता है। और अगर नेक्स्ट बात करें तो loki की शेप शिफ्टिंग एबिलिटीज के बारे में तो सभी को पता है, और एमसीयू के मुताबिक वो मैजिक से सिर्फ अपना ही नहीं बल्कि दूसरों का भी रूप बदल सकता है। वो खुद अपने आप को किसी इंसान या एलियन से लेके किसी भी जानवर तक हर रूप में बदल सकता है, इतना कि वो खुद को किसी भी बेजान चीज में भी बदल सकता है। और एक्चुअल में वो एक बहुत ही फाइनेस्ट शेप शिफ्टर है, मेफिस्टो की तरह। और सिर्फ रूप ही नहीं बल्कि रूप के साथ साथ उनके बेसिक नेचुरल एबिलिटीज को भी वो एडप्ट कर सकता है, लेकिन वो किसी की भी स्पेशल एबिलिटीज को कॉपी नहीं कर सकता। मतलब अगर वो कैप्टन अमेरिका बन जाएगा तो उसकी पर्सनैलिटी और ब्रेव नेचर को कॉपी कर पाएगा, लेकिन उसकी तरह सुपर सोल्जर स्ट्रेंथ नहीं आएंगी। लेकिन अफसोस की कॉमिक में अभी कई बार मर के जिंदा होने के बाद loki की शेप शिफ्टिंग एबिलिटी लगभग खत्म हो गई है और अभी वो कॉमिक में बस अपने अलग अलग फॉर्म में ही आ सकता है, जैसे wolf Loki, lady Loki, kid Loki, इन सारे फॉर्म्स में। इनके अलावा और कुछ भी नहीं। और यही से आते हैं एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट एबिलिटी में, और वो है इमॉर्टलिटी यानी अमरता। अब देखो, कोई भी एसगार्डियन गॉड इमॉर्टल नहीं है, बस वो लोग हजारों लाखों साल तक जीते हैं, इसलिए हम लोग को लगता है कि वो इमॉर्टल्स है। लेकिन loki के मामले में ऐसा नहीं है, loki एक्चुअल में इमॉर्टल है। एक्चुअली कॉमिक्स में loki ने अपनी बेटी हेला से एक डील करके अपना नाम बुक ऑफ हेल से हटवा लिया था। जी हाँ, हेला loki की बेटी है कॉमिक्स में, और इसलिए loki मर के loki का सोल वैल्हाला नहीं जाता, बल्कि वो दोबारा पुनर्जन्म ले लेता है एक बच्चे के रूप में। और उस हिसाब से loki एक इमॉर्टल है जिसे मारा तो जा सकता है, लेकिन वो दोबारा पुनर्जन्म ले लेता है।
वैसे ये पॉइंट मैंने things you don't know about Loki के वीडियो में बताया था। उस वीडियो में काफी सारे अच्छे अच्छे पॉइंट्स है, चाहे तो देख सकते हो, लिंक इन the description और आई बटन में मिल जाएगा। नेक्स्ट, अब हालांकि loki कोई टेलीपैथ नहीं है, मगर फिर भी उसके पास कुछ सायनिक कैपेबिलिटीज है जिनके लिमिट्स ठीक से नहीं पता। वो अपनी सोच को काफी दूर तक प्रोजेक्ट कर सकता है और थोड़ी हद तक किसी से टेलीपैथिकली कम्युनिकेट भी कर सकता है, और खास करके अपने गुलामों के साथ जो उसे सर्व कर रहे हैं। और साथ ही में इन सायनिक एबिलिटीज के कारण उसके पास थोड़ी सी हिप्नोटिक एबिलिटीज भी है। और इन सब के बाद भी loki के पास एक खास एबिलिटी या पावर जो है वो ये है कि वो किसी भी बेजान ऑब्जेक्ट को एक लिविंग बीइंग या सुपर ह्यूमन में तब्दील कर सकता है और कुछ हद तक उनके पावर्स को भी प्रोवाइड कर सकता है, मगर टेम्पोरेरीली। जैसे उसने एक बार बादलों को ड्रैगन्स में तब्दील कर दिया था, और बिल्कुल इसका उल्टा वो जिंदा जीवों को भी एक बेजान चीज में तब्दील कर सकता है, लाइक ए रॉक। नेक्स्ट, अब आप में से ज्यादातर लोग ही एक्समैन के रोग को तो जानते ही होंगे, जिसके छूने से ही ओपोनेंट का हालत बिगड़ जाता है और वो उसकी एबिलिटीज छीन लेती है। मगर अपने मैजिकल पावर्स के कृपा से loki के ऊपर रोग का जलवा नहीं चलता। और इसके अलावा भी फ्रॉस्ट जायंट मेटाबॉलिज्म के दुआ से loki के पास सुपर स्टेमिना है, वो आसानी से थकता नहीं है compare to any normal average Asgardian. और ऊपर से loki जीनियस लेवल का इंटेलिजेंट है, जैसा उसने loki सीरीज के ट्रेलर में खुद ही बताया है, अपनी तारीफ कर रहा था। एंड आखिर में चेरी ऑन the cake, उसे 9 रियल्म से लेके कई सारे एलियन स्पीसीज तक बहुत सारे भाषाएं आती हैं। एंड that's it. इससे ज्यादा पावर्स मुझे नहीं पता। अगर आपको पता हो तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर मैंने कोई पावर्स मिस कर दी है तो कमेंट में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा, और जो लोग लिखेंगे उनको मिलेगा एक बड़ा सा thank you, क्योंकि मैं गरीब हूँ और कुछ नहीं दे सकता।
मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ।
फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक और मजेदार कंटेंट के साथ, और तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टे सेफ, अपना अपना फैमिली का ख्याल रखिए और दूसरे के अच्छे काम में मदद कीजिए, because you are a freaking super hero.
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio. Lazy New Rola cero rock, back frente. Muchacho, arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio. Lazy New Rola cero rock, back frente.